हे एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे 10 Morden English Words. English एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पर नए नए शब्द जुड़ते ही रहते हैं। हम सभी शब्द तो याद नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम कुछ वर्ड को सीख सकते हैं जो हम अक्सर अपने आसपास देखते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कुछ ऐसे 10 Morden English Words. सबसे पहला वर्ड है binge watch. To watch multiple episodes at a time. Binge watch का यूज़ होता है किसी भी टीवी प्रोग्राम या वेब सीरीज़ जो हम इंटरनेट पर देखते हैं उनके सभी एपिसोड्स एक बार में देख लेना, पूरी सीरीज़ ख़त्म कर देना, उसे कहते हैं बिंज वॉच। चलिए इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। My son binge watch the entire season of Russian web series, यानी कि मेरे बेटे ने रशियन वेब सीरीज़ के सभी एपिसोड्स देख लिए। किसी भी टीवी प्रोग्राम को एक बार में पूरा देख लेना कहलाता है बिंज वॉच। हमारा अगला वर्ड है ईयरवर्म, यानी कि अ कैची सॉन्ग और tune that runs continuously through a person's mind. एक ऐसा कैची सॉन्ग और ट्यून जो कंटिन्यूअसली लगातार किसी के माइंड में चलता रहता है। कभी-कभी हम ऐसा कोई सॉन्ग सुन लेते हैं या कोई धुन सुन लेते हैं जो लगातार हमारे माइंड में चलती रहती है, उसे हम कहते हैं earworm. Today I heard one song of Arijit Singh and it was an earworm. इसका मतलब हुआ आज मैंने अरिजीत सिंह का एक गाना सुना और वह जहन में बस जाने वाला था, यानी कि वह मेरे माइंड में कंटिन्यूअसली चल रहा था। इसे हम कहते हैं ईयरवर्म। तीसरा हमारा वर्ड है लुक अलाइक। लुक अलाइक का मतलब होता है किसी की तरह दिखना, किसी के जैसा दिखना। For example, he is Sanjay Dutt look alike, यानी कि वह संजय दत्त जैसा दिखता है। किसी की तरह दिखने की बात हो रही है, उसे कहते हैं लुक अलाइक। नेक्स्ट हमारा मॉडर्न वर्ड है चैटी। चैटी का मीनिंग होता है बातूनी, यानी कि बहुत ज़्यादा बातें करने वाला। हम इसे टॉकेटिव भी कह सकते हैं, लेकिन आजकल हम इसे यूज़ करते हैं chatty. For example, she is a chatty girl at home, यानी कि वह घर पर एक बातूनी लड़की है। बहुत ज़्यादा बात करने वाले को कहा जाता है चैटी। हमारा अगला वर्ड है ऑसम सॉस। इसका मीनिंग होता है वेरी गुड और एक्सीलेंट। जब भी हमें कोई चीज़ बहुत अच्छी लगती है तो हम उससे कह सकते हैं it's awesome sauce. For example, the food I ate last night was awesome sauce, यानी कि कल रात मैंने जो खाना खाया था वो बहुत लाजवाब था। ऐसे ही एक और एग्जाम्पल देखते हैं ऑसम सॉस का। The last weekend I spend was awesome sauce, यानी कि पिछला सप्ताहांत जो मैंने बिताया वो बहुत अच्छा था। नेक्स्ट वर्ड है हमारा चिलैक्स। चिलैक्स का मतलब आप देखकर ही समझ सकते हैं, ये चिल से बना है चिलैक्स, यानी कि रिलैक्स करना, रिलैक्स मूड में रहना, इसे कहते हैं chillax. To chill and relax is chillax. चलिए एग्जाम्पल देखते हैं इसका।
Chillax and enjoy the ride. Relax करो और आराम से राइड को एंजॉय करो। He spent the weekend chillaxing at his beach house. यानी कि उसने अपना वीकेंड अपने बीच हाउस पर रिलैक्स करके चिल करके बिताया। चलिए एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। I just feel like chillaxing today. मुझे आज बस आराम करने का मन कर रहा है। हमारा अगला वर्ड है एरेंट। एरेंट का मतलब होता है to emphasize how much bad something or somebody is. किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा बुरा बताने के लिए, बहुत ज़्यादा ख़राब दिखाने के लिए यूज़ होता है एरेंट का। For example, he is talking arrant nonsense, यानी कि वह अनर्गल बकवास कर रहा है, बहुत ज़्यादा ख़राब बात कर रहा है, उसे कहते हैं एरेंट। ऐसे ही एक और एग्जाम्पल देखते हैं, he is an arrant fool. वह एक कट्टर मूर्ख है। बहुत ज़्यादा हमें दिखाना है किसी चीज़ को, उसे हम कहेंगे एरेंट। एरेंट फूल यानी कि बहुत ज़्यादा ख़राब दिखाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं फूल के आगे एरेंट का। नेक्स्ट वर्ड है हमारा हिलेशियस। इसका मतलब होता है वेरी स्ट्रॉन्ग, पावरफुल और इम्प्रेसिव। कोई चीज़ बहुत ज़्यादा पावरफुल है उसे हम कहते हैं hellacious. For example, the storm brought hellacious winds, यानी कि तूफान भयानक हवाएं लेकर आया। बहुत ज़्यादा पावरफुल किसी चीज़ को दिखाना है तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं हिलेशियस। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, they are raising a hellacious amount of money, यानी कि वे भारी मात्रा में पैसा उठा रहे हैं। बहुत ज़्यादा अमाउंट बताना है, बहुत ज़्यादा पावरफुल दिखाना है, वहाँ पर हम यूज़ करते हैं हिलेशियस। हमारा अगला वर्ड है स्टार्विंग। इसका मतलब होता है भूखा रहना, यानी कि निराहार। जब भी हम बहुत ज़्यादा भूखे रहते हैं उसे कहते हैं starving. For example, he ate so quickly like he was starved, यानी कि उसने इतनी जल्दी खाना खाया जैसे कि वह भूखा था। हमारा अगला वर्ड है एम्बिगुअस। इसका मतलब होता है कंफ्यूजिंग या अनक्लियर। कोई चीज़ बहुत कंफ्यूजिंग है, अनक्लियर है, समझ नहीं आ रही है, उसको हम कहते हैं ambiguous. His reply to my question was somewhat ambiguous, यानी कि उसने जो रिप्लाई किया मुझे मेरे क्वेश्चन का वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग था, अनक्लियर था। The wording of the agreement is ambiguous, यानी कि जो वर्डिंग थी, शब्द थे एग्रीमेंट के, वो काफ़ी अनक्लियर थे। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, the government has been ambiguous on this issue, यानी कि इस इशू पर, इस मुद्दे पर गवर्नमेंट काफ़ी अनक्लियर रही है। आज आपको सीखने को मिले 10 new English words. I hope आप इन्हें अपनी डिक्शनरी में ऐड करेंगे और इन्हें फ्रीक्वेंटली यूज़ करेंगे। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करना। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।